मोदी जी केजरी बाल जी से डरे हुए है इसलिए जेल में डाला है अभी तक कोई F.I.R. नहीं हुए है सिर्फ साथ वार नाम नहीं लेने के बाद एक बार नाम लिया है उन्होंने भी इसलिए नाम लिया है कि मैं सिर्फ मिलने आया था आप यह मिलने आये हो किस मान सिक्ता से मेरे को नहीं पता मिलने के नाम पर इडी ने उनको गिरबदार कर लिया है सिर्फ आप देखना चुनाब के बाद में केजरी बाल जी पर कोई एफाई आर तक नहीं है कोई केस नहीं होगा बाकाइदा फिरी होकर घर आएंगे दिल्ली की सीट पर कोई खेला होने वाला नहीं ह सहीराम पहलवान, सहीराम पहलवान, सहीराम पहलवान है और जो चुनाब होगा वो शिक्षा पर होगा, चिकिस्सा पर होगा, अच्छे स्वास्त पर होगा, 200 यूनिट फिरी पर होगा, महिलाओं की फिरी बस यात्रा पर होगा और जो सम्मान नासी 1000 रुपे पिरतेक महिला को दी जारी है उस पर होगा उन्होंने दिल्ली की जनता के लिए काम किया है और आज भाजपा ने उनको जूटे केस में जेल में डाल लखा है तो जनता जेल का जवाब बोर्ट से देगी और साथ हो सीटम दिल्ली में जितेंगे वो के वड़ आरोप लग रहे हैं उनको कोई भी सभूत नहीं है अभी तक कोई मनिट्रेल बिला ही नहीं है बलकि मनिट्रेल तो भाजपा के पास बिला है क्योंकि सरच चंद्रेट्टी ने उनको चंदा दिया है और कि अफ्तार हमें कर लिया गया है अच्छाई तो यह है कि आम आदमी पार्टी नहीं भी भारती जंता पार्टी को या अन्य पार्टी को राजनीति करना सिखाया है चंदे का पैसा या इडी एडी के दुआरा दढ़ा धमका के फिर दूसरी दूसरे लोगों से चंदा ले लेके वो पैसे को अपनी राजनीतिक मंचा पूरी करने के लिए जो वो इस्तमाल करते हैं आम आदमी पार्टी ऐसा कता ही नहीं करती है बजट का पैसा लोगों की सेवा में लगाती है निक्ष्णाय न्यूज में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अबराल लख रहमान दिली की तीन लोग सबास सीटों पर आम आदमी कर दावेदारी के शुकर रही है और कई मुदों को लेकर वो जो है समय यहां पर जनता के बीच कहीं अपने पक्ष्म माहौल भी बनाएं लेकिन सवाल ये पैदा होते हैं कि आखिरकार जिस बरश्टाचार को लेकर उनके खिलाप आरोब लगे हैं अर्विन के रिवाल को ज जनता कि आप इन बातों से उपर उठकर उनके पक्ष्म में वोट करेगी यह देखने वाली बात होगी उससे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि भार्त जनता पार्टी ने जो आरोब उनके उपर लगाए हैं बश्ट अचार करने को लेकर शराव आपका रिनिती मामले क इस मामले में वह किस हद तक भाजपा को जो है अपनी चंगल में फसा सकते और जनता को अपनी तरफ कर सकते हैं पूरे मामले से जुड़ा हुआ आई आप एक रिपोर्ट दिखाते हैं ली की जनता के जी वाल जी को प्यार करती है उन्होंने दिल्ली की जनता के लिए काम कि करे का जिकर किया है तो सवाल मेरा यह है अखरकार भारतिये जनता पार्टी के उपर जो आरोप लगाये जा रहे हैं या फिर आपको कितनी उम्मीद है कि कोट से आपको कब तक रियायत मिल सकती है अर्विन केजरिवाल जी बाहर आ सकते हैं क्या चुनाव से पहले पहले उनको रहात मिल सकते हैं यह सच्छा है कि बीजेपी ने डरके उनको जेल में डाला था लेकिन वह यह नहीं जानते कि केजरिवाल बाहर से ज्यादा अंदर खतर नाके इसलिए पूरी दिल्ली की जंता ने मन बना रखका है कि दिल्ली इस सातों सीट इंडिया कटबंदन को मिलेगी और हम सातों सीट जीतेंगे इस बार मामला क्या वाकई पका है क्या नीती रनीती के तौर पर आप सब एक हैं या कहीं ना कहीं मन मुटाव हैं इस सब एक है जो कांग्रेस के कारे करता है वो सब मिलके काम कर रहे हैं आमादी पार्टी के कारे करते हैं और इनकी ताना शाहिद देखके दिल्ली की जनता के अंदर बहुत रोश है आने वाली चारतर को पता चल जाएगा हम साथ उसीट दिल्ली में जीतेंगे इस साथों सीटों से हम जीत रहे हैं और कौन से मुद्धे आपको लगते हैं खास करके शराब आपकारी निती वाला मामला काफी जादा गंभीर है इसको लेकर के भाजपा आरोप लगा रही है आमादी पार्टी भरष्टा चार कर रही थी इस तरीके की बातों को लेकर इस Jeep पास पॉई सबूत नहीं इनके इडीने कोई आपकानून में बड़ाव लाने के बाद के जिवाल सर को बंद करना था इसी बिना सबूत के ओन्होंने कर दिया नहीं बता देना चाहते हैं भारती को थे खेले की से न बहारै जोह उनकी साथों सीटों को जिदा के लिए अब देख रहे हैं कि दिल्ली की राजनिती में मनेश से सोधिया हूं अर्विन के रिवाल हूं या फिर सतेंद्र चैन हो संजय सिंग हो यह तमाम ऐसे बड़े चरह हैं जो कि आम आदमी पार्टी की जीत का एक बड़ा सुरोत माने जाते हैं यह राश्ट्री अस्तर के बड़ चैन्यों चैन्यों को ले करके हम आदमी पार्टी की क्लिषा और भाइचर फॉर फॉर्प करो पानी पानी प्रक्र हो लिकार्भर है मत बना उ में दूसरी समझना पड़े का दर्शक हो कि आया लंबास में समयसे जो आप देख रहें कि पूरे मामले को को लेकर के यह दावे और यह फिर इस तरिकी के बयान क्या सिद्र तोर पर यह क्या जा सकता है क्या आदमी पार्टी इस बार दिल्ली में इन तीन लोग सबस्टीटों पर अपनी जिए सुनिश्चित कर पाएगी अरवाई दूसरी तरफ यह कि भारती जंता पार्टी एंडी लेकर भाजपा आरोप लगा रही है कि फिरी का पैसा कहां से आ रहा इस तरीके की बाते कैसे देखेए उनके पास कोई सुबूत तो है नहीं एक आधार बनाया उन्होंने जोटा या आधार पर के जिवार को फताया गया है और इसका कोई सबूत तो उनके पास है नहीं और कोई मतलब कोई देखा रहा है तो कोई तो आपको क्या लगता है कि कब तक उनको रहात मिल पाएगी जो है चुनाओं से पहले चुनाओं के दर्मियान या चुनाओं के रहात तो मिलेगी क्योंकि परवर्दिगार हमारा जो इस साफ के साथ हैं और उनसाफ होके रहेगा आज मीड़ों देर लेकिन जब के जिवार की सरकार बनेगी तो इनिशालला यह मतलब के जिवार बाहर आ जाएगी तो यह तमाम लोगों की राय है अपनी अपनी और भी लोग इंसे समझते ह आखिरकार इस बार दिल्ली की साथ जो है सीट पर क्या खेला होने वाला है और क्या आपको लगते हैं मुद्दे वहावी नहीं दिल्ली की सीट पर कोई खेला होने वाला नहीं है दक्षिनी दिल्ली में सहीराम पहलवान सहीराम पहलवान सहीराम पहलवान है और जो चुनूआब नहीं है किसी तरीका से कोई तकर में नहीं है सिर्प सभिया एक सवाल यह कि अमादमी पार्टी के सरष अस्तर के नेता इस बार जेल में क्या लगता आपको कितना जेल में इस लिए डरे हुए हैं दल्हिण जीटेजिधिवाल जीटेश गुट यह सी यहां इसलिए जहें की आप देखनें चुटी आप देखना चुनाप के बाद में बढ़ा गोठाला हुआ है आरोप मात्र भरे या कुछ सच्छाई है यह आपकी राजिनीती से ऊच्छी से डर इस तरइक का माँदने ऊक्यान और निए और हमारी सरकार तो उनकी वैसे भी नहीं बन रही है लोगों सबसे पहले तो यह सवाल है कि अर्विन केज्रिवाल के जेल में बंद होने के बाद भी क्या आम आदमी पार्टी उस तरीके से चिनाव परचार पर सार कर पाएगी और क्या जंता उन से सीधे तोर पर जूण जोड़े रहें एक्षान जोड़े रहें एक्षान जोड़े रहें